और इन तस्वीरों में आप देख सकते हैं आज से सिया वक्फ बोर्ड के जो पूर्व चेयरमैन हैं Wasim Rizvi, आज से वो हिंदू धर्म उन्होंने अपना लिया और उनका नाम भी बदल जा, बदला जा चुका है। आज से उनका नाम होगा जितेंद्र नारायण सिंह Tyagi, यानी कि Tyagi गोत्र उन्होंने स्वेच्छा से अपनाया है। और आज से Wasim Rizvi का नाम जो है वो बदल चुका है और अब उनको नए नाम नए धर्म से जाना जाएगा, जितेंद्र नारायण सिंह Tyagi, जो कि पूरे रीति रिवाज, हिंदू रीति रिवाज के साथ आप देख सकते हैं। ये Dasna में जो देवी मंदिर है, Yati Narsinghanand Saraswati जी का जो देवी मंदिर है, वहाँ से ये सीधी तस्वीरें और यहीं पर आज उन्होंने हिंदू धर्म अपनाया है पूरे विधि विधान के साथ। पूरे सनातन धर्म के जो ये ब्राह्मण जो पंडित बैठे हैं वो उनका पूजा पाठ करवा रहे हैं और यज्ञ में यानी कि यज्ञ कुंड में आहुति दिलवा रहे हैं। और आज से Wasim Rizvi का धर्म और नाम दोनों बदला जा चुका है। अब सिया वक्फ बोर्ड के पूर्व चेयरमैन Wasim Rizvi को अब नए नाम से और नए धर्म से जाना जाएगा। उनका नाम होगा जितेंद्र नारायण सिंह Tyagi और धर्म हिंदू धर्म में आज से उन्होंने प्रवेश कर लिया है। यानी कि आज से Wasim Rizvi को अब जो नए नाम से जाना जाएगा वो जितेंद्र नारायण सिंह Tyagi के नाम से जाना जाएगा। माथे पर तिलक, गले में माला और शरीर पर जनेऊ, ये हैं सिया वक्फ बोर्ड के पूर्व चेयरमैन Wasim Rizvi साहब, जिन्होंने आज अपना धर्म परिवर्तन कर लिया है। वसीम साहब, क्या है नया नाम?
जितेंद्र नारायण सिंह गिरी Tyagi.
जितेंद्र नारायण सिंह Tyagi से मैं अगर आज बात करूं तो आज हृदय परिवर्तन कैसे हो गया कि मैं हिंदू धर्म को अपनाऊं?
देखिए, मुझको इस्लाम ने निकाल दिया। क्यों? मेरा गुनाह इतना था कि मैंने सवाल खड़े किए थे कि कुरान के अंदर कत्ल-ओ-आम क्यों है। जो प्रॉफिट जिसको मोहम्मद, जो जिसको तुम अल्लाह का रसूल कहते हो, वो अल्लाह का रसूल क्यों है, कैसे है? वो तो अहंकारी व्यक्ति था। उसने एक फेक मज़हब इख्तियार किया था, एक संगठित गिरोह बनाया था जो आतंकवाद था। चौदह सौ साल पहले उसकी नींव डाली थी। आज दुनिया में इस्लाम को आतंक के चेहरे के नाम से पहचाना ही जाता है। तो उनको मैंने समझाने की कोशिश की थी, सवालात पूछने की कोशिश की थी, उन्हीं ने मेरे कत्ल के फतवे दे दिए, मेरे कत्ल के फतवे दे दिए। हर जुमे की नमाज के बाद मेरा पुतला जलाया जाता है, मेरे सर काटने पर, मुझको जला देने पर इनाम रखा जाता है और हर जुमे को बढ़ाया जाता है। तो तुम इस जानवरों जैसी हरकतें मेरे साथ में तुम कर रहे हो और मुझको तुमने कह दिया कि अब हम इस्लाम में मेरा कोई ताल्लुक़ नहीं है, हम इनको दफन होने के लिए जगह भी नहीं देंगे, तो हम तुम्हारे मोहताज थोड़ी ना है। तुम तो भेड़िए हो, हम तो इंसानियत की तरफ आ गए।
यही जगह क्यों चुनी गई? यति सरस्वती जो नंद महाराज जी का जो मंदिर है Dasna वाला, यही जगह क्यों चुनी आपने?
देखिए, मैंने मोहम्मद किताब का यहीं उद्घाटन किया था और Yati Narsinghanand गिरी जी की जो बहादुरी है, हम उसका सम्मान करते हैं। हर बहादुर व्यक्ति का सम्मान करते हैं जो कम से कम अपने समाज के लिए बहादुरी से लड़ता है। तो हिंदुत्व के लिए आवाज़ उठाने वाले वो भी एक व्यक्ति हैं और लोगों ने भी उठाई है, लेकिन वो भी एक मजबूत आवाज़ है हिंदुत्व के लिए। तो मैंने अपनी किताब का विमोचन भी उन्हीं के हाथों से कराया था मोहम्मद। और जहाँ मोहब्बत मिलेगी जनाब वहीं आदमी जाता है। मुझको यहाँ मोहब्बत मिली, मैं फिर आ गया।
सुर्खियों में तो नहीं आने चाह रहे जितेंद्र Tyagi जी, क्योंकि चुनाव भी बेहद नज़दीक है, सुर्खियां तो नहीं बटोरना चाह रहे चुनाव से पहले।
अब सुर्खियाँ तो हर फ्राइडे को हमारे नाम की अपने आप बन जाती हैं। भाई, मुझको सुर्खियों की क्या ज़रूरत है। हर जुमे की नमाज के बाद इतनी सुर्खियां हमारे नाम की बटोर दी जाती हैं, इतने पुतले जला दिए जाते हैं कि अगर पुतलों का ही कारोबार कर लेते तो करोड़पति हो जाते हैं।
अच्छा, आप आज अकेले दिखाई दिए, परिवार के और लोगों की यदि बात की जाए तो सर क्या कहेंगे, परिवार के और लोग भी क्या सनातन धर्म अपनाएंगे, क्या वो आपके साथ आएंगे, या परिवार से क्या पहले बातचीत हुई जब आप यहाँ पर आए, जब आपने दिल बनाया, मन बनाया सनातन धर्म अपनाने का?
देखिए, मैं अपने फैसले अपने आप लेता हूँ और फैसले में जहाँ पंचायत हो वो फैसले हो नहीं सकते। मैंने अपना फैसला लिया, मैंने सनातन धर्म इख्तियार किया। अब परिवार में जिसको आना होगा वो आएगा, जिसको नहीं आना होगा नहीं आएगा, वो स्वतंत्र है। सबको अपने इख्तियार से जीने का अधिकार है, वो स्वतंत्र है, वो जहाँ भी रहें इंसानियत का काम करें, उस चीज़ को न माने जो इस्लाम बताता है। अगर उसको मानोगे, अल्लाह के रसूल को मानोगे, अल्लाह की किताब को मानोगे, तो तुम इंसान नहीं हो सकते। कुरान को मानने वाला व्यक्ति कभी इंसान नहीं हो सकता।
आखिरी सवाल आपसे, लगातार आप पर टिप्पणियां होती जा रही थी, लगातार मुस्लिम जो समुदाय हैं, मौलानाओं की बात की जाए, लेकिन अब कैसे देख रहे हैं, दो समुदाय आमने सामने, आपने आज हिंदू धर्म पर अपना लिया है, क्या कहेंगे सर?
देखिए भाई, अब तो उनको नहीं कुछ कहना चाहिए। उन्हीं ने तुम तुमने हमको निकाला था, हमने सनातन धर्म को कबूल कर लिया। रही बात हिंदुत्व की लड़ाई लड़ने की, वो तो मैं राम जन्मभूमि से ही लड़ता चला आ रहा हूँ। ये लड़ाई आगे भी जारी रहेगी। हिंदुत्व की तरफ कोई आवाज़ उठाएगा, आईएसआईएस जैसे संगठन जो महादेव की मूर्ति को खंडित करके उस पर इस्लामिक झंडा लगाकर उसका प्रचार कर रहे हैं, तो उनकी मंशा साफ जाहिर होती है कि आईएसआईएस हिंदुओं का कत्ल-आम करना चाहता है, हिंदुत्व को मिटाना चाहता है। भगवान शिव की मूर्ति खंडित करके उनका सर काट कर इस्लाम की वो लगाना, तो इससे साफ जाहिर है कि तुम्हारी मंशा क्या है। उस मंशा से हमको लड़ना है।
चुनाव भी लड़ेंगे क्या आप?
नहीं, चुनाव नहीं लड़ूंगा, वो वक्त बताएगा।
प्रचार करेंगे किसी के लिए?
तो ये थे Wasim Rizvi, जिनका आज धर्म परिवर्तन हो गया और नाम परिवर्तन हो गया और नाम पड़ा जितेंद्र नारायण सिंह Tyagi. यानी कि अब सिया वक्फ बोर्ड के पूर्व चेयरमैन Wasim Rizvi को आज से नए नाम के साथ जाना जाएगा, जितेंद्र नारायण सिंह Tyagi के नाम से। और उन्होंने बताया कि कैसे मेरा हृदय परिवर्तन हुआ, कैसे मेरा दिल किया। हालांकि परिवार के लोगों ने अभी धर्म परिवर्तन नहीं किया है, सिर्फ Wasim Rizvi यानी कि जितेंद्र नारायण सिंह ने ही अभी सनातन धर्म अपनाया है। और जब हमने सवाल किया परिवार को लेकर तो उन्होंने कहा सबको जीने का हक है और मुझे कुछ मौलानाओं ने, कुछ मौलवियों ने मुस्लिम धर्म को मैंने छोड़ा नहीं है, मुझे निकाला गया है। तो उसके बाद मेरा मन करता है मैं किसी भी धर्म को अपनाऊं, तो मुझे सनातन धर्म अच्छा लगा, तो मैंने आज सनातन धर्म यहाँ से यानी कि Dasna के देवी मंदिर से आज सनातन धर्म अपना लिया है। अपने सहयोगी तुषार के साथ मैं विनोद शर्मा, Dasna देवी मंदिर Ghaziabad से।